Hello guys welcome back to another video. आप लोग सोच रहे हो कि मैं कौन हूँ, तो यार मैं Android gameing यूट्यूब चैनल से हूँ और आज हमारा जो है game new edition YouTube channel से पहला कोलेबोरेशन वीडियो है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर चेकआउट करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बात कर लेते हैं आज की वीडियो की। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं डब्ल्यू सी सी थ्री के वर्जन 0.4 के बारे में। अब यहाँ पर रिसेंटली 0.3 अपडेट आ चुका है, तो हम अगले अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं कि अगले अपडेट में आपको कौन से FEATURES अनलॉक मिलने वाले हैं और कब तक ये अपडेट आएगा। तो आप इस वीडियो को अंत तक वॉच करना। अगर आपने वीडियो को स्किप किया तो आप कुछ भी समझ में नहीं आएगा आपको। तो आप इस वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करो, शेयर नहीं किया तो जल्दी से शेयर करो, और चैनल पर अगर आप न्यू आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब यहाँ पर जो है एक मैं आपको यूनिक फ़ीचर के बारे में पहले बता देना चाहता हूँ। अगर आपको नहीं पता तो डब्ल्यू सी सी थ्री में एक न्यू फीचर जो है हमें मिला है, जो कि माई स्क्वाड वाले सेक्शन में है, जिसका नाम है एलियसिस कुछ करके। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि हम जो है डब्ल्यू सी सी थ्री में रियल नेम अभी हम अपनी स्क्वाड के ही एडिट कर सकते हैं, हम अपने अपोनेंट टीम का कोई स्क्वाड वगैरह एडिट नहीं कर सकते उसका नेम। तो एलियसिस फीचर में ऐसा होगा कि अभी जो आपके नेम्स हैं उनके अलावा भी और नेम्स ऐड किए जाएँगे जो कि रियल नेम हो सकते हैं, और उसमें जो है आप रिप्लेस वगैरह कर सकते हो, और सारे टीम्स के जो है रियल नेम होने वाले हैं। अब ये जो फीचर है अगर आप देखना चाहते हो तो आपको माई स्क्वाड वाले फीचर में जाना होगा और वहाँ पर आप ये चेक कर सकते हो और पढ़ सकते हो कि वहाँ पर क्या लिखा हुआ है। अभी हम इसको यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये बेटा ए पी के के में सॉरी क्योंकि ये बेटा ए पी के में लॉक है, तो अपकमिंग अपडेट्स में ये फीचर भी आ सकता है। अब यहाँ पर बात कर ले 0.4 अपडेट की। रिसेंटली एक बग फिक्स अपडेट आया है, तो अभी जो अपकमिंग अपडेट आने वाला है वो एक FEATURES वाला अपडेट होने वाला है, क्योंकि बग फिक्स तो हमें देखने के लिए अपडेट मिल ही चुका है। तो यहाँ पर 0.4, 0.5 से लेकर 1.0 तक हमें ऐसे ही अपडेट्स देखने के लिए मिलते रहेंगे जब तक हमारी गेम फुली बग फ्री नहीं हो जाती और हमें जो है सारे FEATURES अनलॉक देखने के लिए नहीं मिल जाते। तो यहाँ पर जो है अब अगर हम बात कर ले कि यार ये जो अपडेट है कब तक आएगा, अगर आप नोटिस करो तो आपको पिछले अपडेट से यानी जब से डब्ल्यू सी सी थ्री लॉन्च हुआ है तो आपको हर मंथ में एक अपडेट देखने के लिए मिल रहा है। अभी जून के मंथ में भी एक अपडेट आया था ट्वेल्व जून को, तो आपको जुलाई के मंथ में भी एक अपडेट देखने के लिए मिल सकता है। हो सकता है वो मिड में लॉन्च हो और हो भी सकता है कि वो फर्स्ट वीक में आपको देखने के लिए मिल जाए। फीचर की अगर हम बात कर लें तो इसमें जो है कोई बड़ा फीचर अनलॉक हो सकता है, या तो Test Match अनलॉक होगा या तो हमें Women Cricket देखने के लिए मिलने वाला है इसमें।
तो सबसे पहले यार यहाँ पर हम बात कर ले कि Test Match के अलावा आपको इसमें और कोई फीचर अनलॉक देखने के लिए मिलेगा कि नहीं, या Women Cricket देखने के लिए मिलेगा। तो ज़्यादातर चांसेस तो मुझे Women Cricket के लग रहे हैं, क्योंकि इससे पहले जो है तीन महीने पहले ही Women Cricket का एक टीज़र लॉन्च हो चुका था, बट अभी तक कोई Women Cricket का टूर्नामेंट अनलॉक नहीं हुआ। और उसके अलावा यहाँ पर आपको छोटे टूर्नामेंट्स जैसे कि कोई काफ़ी सारे टूर्नामेंट्स लॉक हैं और वो भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, और हाईलाइट्स का फीचर के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। और उसके अलावा इस अपडेट में जो है बग फिक्स अपडेट तो होगा ही। तो I hope यार आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करो। चैनल पर अगर आप न्यू आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना इंस्टेंट अपडेट्स पाने के लिए। Thank you for watching.